हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्लास सेकेंड हिंदी रिमझिम के अंतर्गत पाठ नंबर चार, अधिक बलवान कौन। एक मज़ेदार कहानी है, आप भी हमारे साथ साथ पढ़ें। सबसे पहले हम आपको यहाँ पर पाठ पढ़ के सुनाएंगे, उसके बाद हम आपको बताएंगे पाठ का सारांश और अंत में पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी आपको बताएंगे। तो बच्चों, आप हो जाएं तैयार और चलिए पढ़ लेते हैं पाठ अधिक बलवान कौन। तो बच्चों, ये है आपका हिंदी रिमझिम के अंतर्गत पाठ नंबर चार, अधिक बलवान कौन। तो चलिए आप भी पढ़ें हमारे साथ साथ। एक बार हवा और सूरज में बहस छिड़ गई। बहस समझते हैं ना आप, बातों बातों में बात का बढ़ जाना क्या कहलाता है? बहस। हवा ने सूरज से कहा, किसने कहा? हवा ने। किससे कहा? सूरज से। हवा ने सूरज से कहा, मैं तुमसे अधिक बलवान हूँ। सूरज ने हवा से कहा, मुझ में तुमसे ज़्यादा ताकत है। तो बच्चों, आप ध्यान दें, हवा ने सूरज से कहा मैं तुमसे अधिक बलवान हूँ और सूरज ने हवा से कहा मुझ में तुमसे ज़्यादा ताकत है। इतने में हवा की नज़र एक व्यक्ति पर पड़ी, एक आदमी पर पड़ी। हवा ने कहा, इस तरह बहस करने से कोई फ़ायदा नहीं है, जो इस आदमी का कोट उतरवा दे वही ज़्यादा बलवान है। तो आपने ध्यान दिया बच्चों। इसके बाद क्या हुआ, हवा की नज़र एक आदमी पर पड़ी जो कि सड़क पर चल रहा था। हवा ने कहा, इस तरह बहस करने से कोई फ़ायदा नहीं है, जो इस आदमी का कोट उतरवा दे वही बलवान है। तो इसके बाद बच्चों, सूरज हवा की बात मान गया। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, सूरज हवा की बात मान गया। उसने कहा, ठीक है, दिखाओ अपनी ताकत। किसने कहा? सूरज ने कहा हवा को कि दिखाओ तो फिर अपनी ताकत। हवा ने अपनी ताकत दिखानी शुरू की। आदमी की टोपी उड़ गई, पर कोट उसने अपने दोनों हाथों से शरीर से लपेटे रखा और जल्दी जल्दी कोट के बटन बंद कर लिए। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, हवा ने अपनी ताकत जब दिखानी शुरू की तो आदमी की टोपी उड़ गई। आप देख रहे हैं इस आदमी के सर पर टोपी नहीं है, तो ये टोपी कहाँ गई? ये है इसकी टोपी। आप देख रहे हैं यहाँ पर, तो इसकी टोपी उड़ गई। तेज की हवा आई तो इसकी टोपी उड़ गई। लेकिन इस आदमी ने क्या किया कि इस आदमी ने कोट को अपने हाथ से कस के पकड़ लिया और जल्दी जल्दी उसके बटन बांध दिए ताकि कोट उड़े नहीं।
इसके बाद बच्चों हवा और जोर लगाने, हवा और जोर से चलने लगी। अंत में आदमी नीचे ही गिर पड़ा, पर कोट उसके शरीर पर ही रहा। अब हवा थक गई थी। ऐसे क्यों हुआ बच्चों? क्योंकि उसने कोट के बटन बांध दिए थे, इसलिए कोट तो उड़ा नहीं और हवा और जोर लगाने लगी। अंत में क्या हुआ, वह आदमी जो था नीचे गिर पड़ा, लेकिन कोट उसके शरीर पर ही रहा और इतने में हवा थक चुकी थी। सूरज ने कहा, हवा अब तुम मेरी ताकत देखो। सूरज तपने लगा, तपने लगा मतलब गर्म होने लगा। इसके बाद सूरज की बारी थी ना बच्चों, तो सूरज ने कहा, हवा अब तुम मेरी ताकत देखो, और सूरज तपने लगा, यानी कि जितना गर्म था और ज़्यादा गर्म होने लगा। आदमी ने कोट के बटन खोल दिए। सूरज की गर्मी और बढ़ी। आदमी ने कोट उतार दिया और उसे हाथ में लेकर चलने लगा। तो बच्चों, जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जाती है हम भी तो अपने कपड़े खोलने लग जाते हैं ना। इसी प्रकार से सूरज की जब तपन और ज़्यादा तेज होने लगी, गर्मी बढ़ने लगी, तो इस आदमी ने क्या किया, जो कोट के बटन पहले हवा के चलने से बंद कर रखे थे, अब वे बटन क्या किया, खोल दिए। आप देख रहे हैं यहाँ पर बटन खोल के आदमी खड़ा है, और जब और गर्मी बढ़ी तो उसने वो कोट उतार लिया और चलने लगा। सूरज ने कहा, देखी मेरी ताकत, उतरवा दिया ना कोट। हवा ने सूरज को नमस्कार किया और कहा, मान गई तुम्हारी ताकत को। तो बच्चों क्या हुआ फिर अंत में, आपने यहाँ पर पढ़ा, सूरज ने क्या कहा, सूरज ने कहा देखी मेरी ताकत, उतर उतरवा दिया ना कोट। तो हवा ने सूरज को नमस्कार किया और कहा, मान गई तुम्हारी ताकत को। तो बच्चों यहाँ पर जीत किसकी हुई? यहाँ पर जीत सूरज की हुई और हार हवा की। तो आपने देखा यहाँ पर कितनी मज़ेदार कहानी थी ये। उम्मीद है कि आपको ये कहानी अच्छे से समझ आई होगी। आइए इसके बाद देख लेते हैं इस पाठ का सारांश, जो कि हम आपको इसके बाद यहाँ पर बताने वाले हैं। तो ये है बच्चों यहाँ पर इस कहानी का सारांश, और आप चाहें तो इसे अपनी नोटबुक में नोट भी कर सकते हैं ताकि आपको ये कहानी अच्छी सी याद भी हो जाए। तो हुआ क्या था, एक बार हवा और सूरज में बहस छिड़ गई। हवा ने सूरज से कहा, मैं तुमसे अधिक बलवान हूँ। सूरज ने हवा से कहा, मुझ में तुमसे ज़्यादा ताकत है। इतने में हवा की नज़र एक आदमी पर पड़ी। हवा ने कहा, इस तरह बहस करने से कोई फ़ायदा नहीं है। इस आदमी जो इस आदमी का कोट उतरवा दे वही ज़्यादा बलवान है।
इसके बाद सूरज हवा की बात मान गया। यहाँ पर आप लिखें सूरज। सूरज हवा की बात मान गया। उसने कहा, ठीक है, दिखाओ अपनी ताकत। हवा ने अपनी ताकत दिखानी शुरू की और ज़ोर ज़ोर से हवा चलने लगी। आदमी की टोपी उड़ गई। कोट उसने अपने दोनों हाथों से शरीर से लपेटे रखा और जल्दी जल्दी कोट के बटन बंद कर लिए। हवा और ज़ोर से चलने लगी। अंत में आदमी नीचे ही गिर गया, गिर पड़ा, पर कोट उसके शरीर पर ही रहा। अब हवा थक गई थी। इसके बाद क्या हुआ बच्चों? सूरज ने कहा, हवा अब तुम मेरी ताकत देखो। सूरज तपने लगा, यानी कि और गर्म होने लगा। आदमी ने कोट के बटन खोल दिए। सूरज की गर्मी और बढ़ी। आदमी ने कोट उतार दिया और उसे हाथ में लेकर चलने लगा। सूरज ने कहा, देखी मेरी ताकत, उतरवा दिया ना कोट। हवा ने सूरज को नमस्कार किया और कहा, मान गई तुम्हारी ताकत को। तो इस प्रकार से ये हो गया यहाँ पर पाठ का सारांश। और आइए बच्चों यहाँ पर देख लेते हैं कुछ कठिन शब्द थे यहाँ पर, जैसे बहस। बहस क्या होता है? तर्क वितर्क होता है, बातचीत होना, बहुत ज़्यादा बात बढ़ जाना बहस कहलाती है, जब झगड़े होने का नौबत आ जाए। और वाद क्या होता है? वाद विवाद। नज़र क्या होती है? दृष्टि और निगाह भी बोल सकते हैं आप इसे, नज़र को दृष्टि या निगाह। बलवान का मतलब शक्तिशाली, ताकतवर आप बोल सकते हैं। तपन का मतलब जलन। तो इस प्रकार से इस पाठ से संबंधित कुछ कठिन शब्द हमने आपको यहाँ पर बताए। इसके बाद आइए देख लेते हैं पाठ के प्रश्नों के उत्तर भी। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखें यहाँ पर हवा की बात, और यहाँ पर पहला प्रश्न आपके लिए, हवा को ऐसा क्यों लगा होगा कि वह सूरज से अधिक बलवान है? क्यों लगा होगा बच्चों? आइए उत्तर यहाँ पर हम आपको बता देते हैं। हवा की गति काफ़ी तेज होती थी, होती है और वह पल भर में ही बहुत सारी चीज़ों को उड़ा सकती है, इसलिए उसे लगा होगा कि वह सूरज से अधिक बलवान है। क्यों लगा होगा बच्चों? क्योंकि हवा की गति बहुत तेज होती है, वह पल भर में बहुत सारी चीज़ों को उड़ा सकती है, इसलिए उसे लगा होगा वह सूरज से अधिक बलवान है। इस प्रकार से आप उत्तर लिख सकते हैं। उसके बाद दूसरा प्रश्न है यहाँ पर, हवा आदमी का कोट कैसे उतरवा सकती थी? कोई तरकीब सोचो। तो आपका उत्तर होगा, यहाँ पर आप लिखेंगे हवा। यहाँ पर हेवा हो गया बच्चों, इसको हेवा ना लिखें, हवा लिखें। हवा यदि अपने साथ साथ धूल कण भी लाती तो इससे आदमी की आंखें चुभने लगती और वह कोट को उतार देता और उससे अपना मुंह ढक लेता। इसके बाद आइए देख लेते हैं यहाँ पर कुछ और प्रश्न हैं। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं गर्मी से संबंधित प्रश्न है। तो यहाँ पर तीसरा प्रश्न है, आदमी ने गर्मी लगने पर कोट उतार दिया, तुम गर्मी लगने पर क्या-क्या करती हो या करते हो? क्या करते हैं बच्चों आप जब गर्मी लगती है? तो आप उत्तर क्या लिखेंगे? मैं गर्मी लगने पर हल्के और सूती कपड़े पहनती हूँ और ठंडे पानी से स्नान करती हूँ, ठंडे पेय पीती हूँ और पंखा, कूलर या एसी चलाकर ठंड का आनंद लेती हूँ। इस प्रकार से आप लिख सकते हैं ना। इसके बाद यहाँ पर है किसमें कितनी ताकत से संबंधित प्रश्न आपके लिए। तो प्रश्न है यहाँ पर, बताओ इनमें से कौन अधिक बलवान है, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है? तो आप क्या लिखेंगे? सूरज और हवा। उत्तर होगा आपका, मुझे लगता है कि सूरज अधिक बलवान है क्योंकि उसकी तपिश हमें हवा की अपेक्षा अधिक प्रभावित करती है। इसके बाद हाथी और शेर में कौन बलवान है? तो आपका उत्तर होगा, मुझे लगता है शेर अधिक बलवान है क्योंकि जंगल के सभी जानवर उससे डरते हैं और वह जंगल का राजा है। इसके बाद बच्चों तीसरे नंबर पे है यहाँ पर गर्मी या सर्दी में कौन अधिक बलवान है? आपको क्या लगता है? उत्तर होगा, मुझे लगता है सर्दी अधिक बलवान है क्योंकि यह आदमी को सबसे अधिक प्रभावित करती है। इसके बाद बच्चों ताकत की बात करते हैं यहाँ पर। तो ताकत की बात में आपके लिए कुछ प्रश्न यहाँ पर दे रखे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं प्रश्न नंबर चार, हवा ने अपनी ताकत दिखाने के लिए क्या किया? उत्तर क्या लिखेंगे आप? हवा ने अपनी ताकत दिखाने के लिए तेज गति से बहना प्रारंभ कर दिया, इसके कारण आदमी की टोपी उड़ गई तथा वह गिर पड़ा। इसके बाद यहाँ पर है ख वाला प्रश्न है, यहाँ पर सूरज ने अपनी ताकत दिखाने के लिए क्या किया? तो आप लिखेंगे उत्तर, सूरज ने अपनी ताकत दिखाने के लिए अपनी गर्मी को बढ़ाना शुरू कर दिया, इससे आदमी ने अपना कोट उतार दिया। इसके बाद गए वाला प्रश्न है, यह सब अपनी ताकत दिखाने के लिए क्या करेंगे? पानी क्या करेगा, बादल क्या करेंगे, पहाड़ क्या करेगा और सर्दी क्या करेगी? तो आप उत्तर लिख सकते हैं, पानी अब अपनी जब ताकत दिखाएगा तो क्या करेगा? पानी अपने बहाव को तेज कर देगा, यानी कि तेज गति से बहना शुरू कर देगा, इससे बहुत सारी चीज़ें बह जाएंगी। बादल क्या करेगा? बादल गरज के साथ मूसलाधार वर्षा प्रारंभ कर देगा, यानी तेज तेज बरसाना शुरू कर देगा। और पहाड़ क्या करेगा? पहाड़ टूटकर किसी भी रास्ते को अवरुद्ध कर देगा। देखते हैं ना आप बीच रास्ते में जब कोई पर्वत या पहाड़ टूट जाता है, सड़कें बंद हो जाती हैं। इसी प्रकार सर्दी अपना प्रभाव कैसे दिखाएगी? अपनी ठंड से लोगों का जीवन अस्त व्यस्त कर देगी सर्दी। इसके बाद बच्चों यहाँ पर है तो क्या होता, इससे संबंधित कुछ प्रश्न है यहाँ पर। पांचवा प्रश्न आप देख रहे हैं, मान लो कि हवा ने कहा जो मिट्टी में गड़े इस तंबू को उखाड़ दे वह ज़्यादा ताकतवर होगा। ऐसा होता तो कहानी में आगे क्या होता, सोचो और बताओ। यदि हवा ये कहती कि इस तंबू को उठाना है और कौन उठा पाता है तो फिर क्या होता, यहीं पर आपने उत्तर देना है। तो आप क्या लिखेंगे? यदि हवा ने यह कहा होता कि मिट्टी में गड़े इस तंबू को जो उखाड़ देगा वह ज़्यादा ताकतवर होगा। तो इस दशा में हवा अधिक ताकतवर होती, क्योंकि वह वेग से तंबू को उखाड़ फेंकती, जबकि सूरज अपनी गर्मी से ऐसा नहीं कर पाता। तब किसकी जीत होती बच्चों? तब हवा की जीत होती। अब आगे देखते हैं यहाँ पर शब्दों का खेल। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर शब्दों का खेल, और यहाँ पर कुछ प्रश्न भी हैं आपके लिए। जैसे यहाँ पर देखें आप, ता, जय, मैं, है और ल, यहाँ पर देख रहे हैं आप, यहाँ पर छह शब्द छिपे हुए हैं। ये हैं छह शब्द, ताज, महल, जम, हल, ताल, मल। ये यहाँ पर छह शब्द छिपे हुए हैं। इसके बाद अगला है यहाँ पर छठा प्रश्न आपके लिए, नीचे लिखे शब्द भी शब्द में तुम भी इसी तरह आठ शब्द ढूंढ कर ढूंढो या ढूंढ कर बताओ। तो यहाँ पर जैसे क है, कैसे कमल, मैं से कम, मल, और यहाँ पर ल है कल, ककड़ी है कड़ी, लकड़ी, यहाँ पर ड़ी। तो इस सब में मिला के जो है इन सबको अगर हम मिलाते हैं तो इनसे इतने सारे शब्द बन जाते हैं। कौन कौन शब्द बनते हैं? कमल बनता है, देखें आप यहाँ पर क, आप देख रहे हैं ना क, मैं और ल, कमल। और इसके बाद कम, कम भी बन सकता है बच्चों। यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर क और मैं, कम। इसी प्रकार से यहाँ पर अन्य शब्द क्या बनेंगे? मल बनेगा। देखो ये मल, मल होता है ना गंदगी। इसी प्रकार से आपके लिए अन्य शब्द बन सकते हैं, जैसे ककड़ी, तो आप देख रहे हैं यहाँ पर क कड़ी यहाँ पर है ये, और कड़ी, कड़ी आप खाते हैं कड़ी चावल, तो कड़ी बन गया, और लकड़ी भी बन गए। देखें यहाँ पर ये है ल और यहाँ पर क और ड़ी, लकड़ी, ये भी बन जाएगा। तो इसी प्रकार यहाँ पर ये शब्द बन गए। इसके बाद आइए देख लेते हैं यहाँ पर एक के बदले दूसरा। यहाँ पर क्या पूछा गया है? बलवान की जगह हम ताकतवर शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं, कर सकते हैं ना। तो यहाँ पर जो है सातवां प्रश्न आपके लिए, नीचे लिखे शब्दों की जगह तुम और कौन-कौन से शब्द चुन सकते हो। तो यहाँ पर उत्तर आपका इस प्रकार से होगा। अधिक के लिए ज़्यादा लिख सकते हैं आप, फ़ायदा के लिए लाभ लिख सकते हैं, नमस्कार के लिए प्रणाम लिख सकते हैं, शरीर के लिए अन्य शब्दों में क्या बोलते हैं, देह बोल सकते हैं आप, झगड़ा के लिए लड़ाई बोल सकते हैं, सर्दी के लिए ठंड भी तो बोल सकते हैं ना आप। तो इस प्रकार से आप उत्तर लिख सकते हैं। तो बच्चों हम क्या पढ़ रहे थे? हमारे पाठ का नाम था अधिक बलवान कौन, जिसका कि हमने यहाँ पर आपको सारांश बताया और पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी बताए। तो बच्चों इसी के साथ आज हम आपको इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के साथ-साथ खास तौर पर कहना चाहेंगे कि आप इन पाठों को अच्छे से याद करें और बार-बार इन प्रश्नों के उत्तरों को याद करने का प्रयास करें। तो बच्चों ये था आपका पाठ नंबर चार, और इसी प्रकार अन्य पाठों को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सभी पाठों को एक एक करके इसी तरह प्रश्नोत्तरों के साथ-साथ आगे देखते रहें। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। आपका दिन शुभ हो।